Let's learn meaning of I will have to. So basically जब भी हैव के साथ टू लगता है तो वो चीज हमें करनी पड़ती है। जैसे कि मुझे जाना पड़ेगा, उसे देखना पड़ेगा। सो, करना पड़ेगा वो चीज पे जब भी हैव के साथ टू लगेगा तो उसकी मीनिंग होगी वो चीज आपको करनी ही पड़ेगी। ठीक है, आपको ऑर्डर दिया जा रहा है तो ये चीज का ध्यान रखिएगा। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। I will have to go, मुझे जाना पड़ेगा। I will have to see, उसे देखना पड़ेगा। You will have to come, तुम्हें आना पड़ेगा। उसे करना पड़ेगा। You will have to wait, तुम्हें इंतजार करना पड़ेगा। और दोस्त, आपको मेरी वीडियो शेयर एंड लाइक करना पड़ेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। तो प्लीज जल्दी कीजिए और शेयर कीजिए। मैं चलती हूँ एक और न्यू शॉर्ट बनाने के लिए और आपके लिए कुछ यूजफुल कंटेंट बनाने के लिए। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।